अलो चैंपियंज कैसे हैं आप सभी इस विजय यूर मास्टर टीचर और आज हम बात करने वाले हैं ncrt solution of chapter number 11 जिसका नाम आप सब जानते हैं that is 3-dimensional geometry का introduction part ठीके तो यार introduction to 3D geometry कहिना कहीं 12 के अंदर बहुत जादा यूज होता है अगर आप 12 में जाएंगे तो वेक्टर वीडिय अपने आप में बहुत ही marginal chapter है बहुत अच्छा margin उसका exam में पुछा जाता है चाहिए board exam हो चाहिए J exam हो तो इस chapter को बिल्कुल ignore ना करें class 11 का जो भी बच्चा इस वीडियो को देख रहा है इस chapter को जरूर से जरूर पढ़के जाए hardly एक से डेढ़ घंडेगा यह chapter है इसके NCID के question अगर देखें बहुत कम question है और theory भी बहुत limited है तो यार शुरू करने से पहले पहले इसका basic introduction पार एक बार हम समझ लेते हैं क्या-क्या हमें idea होना पहले से चाहिए कि introduction to 3D में हमें क्या-क्या ऐसी चीजे हैं जो question solve करने से पहले पता होनी चाहिए तो चलिए सबसे पहले अगर बात करें तो हम सब जानते हैं कि 3 mutually perpendicular lines को हम coordinate axis कहते हैं ठीक है introduction पार्ट में सबसे पहले आपको यही पता होना चाहिए कि x axis y axis तक का पार्ट आपने पढ़ा हुआ है 2D में but z axis और यहाँ पर introduce हो जाती है और यह तीनों ही axis आपस में कैसी है perpendicular है ठीक है अब किसी भी point के अगर coordinate आपको लिखने है 3D के अंदर तो वो कोई भी point होगा उसके तीन coordinate होगे x coordinate y coordinate और z coordinate यह किसी भी point के coordinate को लिखने का तरीका है अब अगर point के position की बात करें चीक है अगर कोई point x axis पर लाई कर रहा है let's say यहाँ पर कहीं पर है a point बोलतेते हैं उसको तो इसके coordinate हो जाएंगे अगर यह distance x मान लेते हैं तो एक के coordinate हो जाएंगे x 00 या a 00 जो भी आप कहना चाहें अगर y axis पर कोई point आप लिखना चाहते हैं उसके coordinate तो यह हो जाएगा 0, y जहां पर यह distance को हम y consider करेंगे इस distance को हमने y लेट कर लिया और अगर z axis पर कोई point के coordinate लिखना है let's say c point है तो इसके coordinate हो जाएंगे 00 and z यहाँ पर यह हो जाएगा z distance को z मान लिए तो यह तो हो गया कि अगर कोई point axis पर लाई कर रहा है तो उसके corresponding कैसे coordinate लिखे जाते हैं अब अ 12 से एक डाइग्राम बनाया यह x-axis यह y-axis और यह z-axis हम जानते हैं कि x-axis और y-axis से मिलके x-y plane बनता है तो यह वाला जो plane है यह पूरा यह x-y plane है ठीक है y और z से मिलके बनता है y-z plane एक्स और z-axis से मिलके बनता है z-axis plane ठीक है अच्छा यह तीनो एक्सिस का जो point of intersection इसको हम origin कहते हैं यहाँ पर बताना रहे गया यह जो point है इसको हम origin कहेंगे और इसके coordinate हो जाएंगे 0,0,0 शुरुवात हमेशा 0 से होती है ठीक है तो origin को ह आपर लिखे हैं इनी plane में अगर कोई point आप consider करते हैं let's say x-y plane में कोई point हमने ले लिया l,l point ले लिया l point के coordinate हो जाएंगे x,y,0 कहने का हो तब यह है कि l point पे कैसे जाया जाएगा देखो यार यहाँ पर कोई point है तो आप x-axis के along x-distance चलोगे फिर y-axis के along y-distance चलोगे तब जाके आप इस point पे पहुंचोगे तो यह l point के coordinate ऐसे लिखे जाएंगे ऐसे ही m point के coordinate कैसे लिखोगे आप इसको आप y-z plane में है तो यह हो जाएगा 0,y,z और यहाँ पर अगर कोई point n मान लिया जाए x-z plane में तो इसके coordinate हो जाएंगे x,0,z याद करने का बहुत simple सा तरीका है अगर x-y plane में है तो कौन missing है आप में है तो y missing है y को 0 बोल तो ठीक है अब for example अगर मैं आपसे कहूं कि कोई point में आपको देता हूं उसके coordinate लिखके तो आप बता पाओ कि कौन से plane में है या कौन सी axis पर लाई कर रहा है let's say point के coordinate में लिखे 1,2,0 तो यार यह बताओ कि यह कौन सी axis पर लाई करेगा पहली बात point होते हैं उसमें दो coordinate ऐसे होते हैं जो 0 होते हैं देख लो आप यहां पर y और z 0 है यहां x और z 0 है यहां x और y 0 है ठीक है बट अगर एक point 0 है एक coordinate 0 है बाकी दो non 0 है तो उसका मतलब यह किसी plane में लाई करेगा कौन से plane में लाई करेगा जो missing है उसको छोड़ दो जैसे z missing है ठीक है तो यह x y plane में लाई करेगा ठीक है जेट को भूल जाओ यह x y plane में लाई करेगा इस लिहाज से आप सारे के सारे point के position को बता पाएंगे बहुत easily ठीक है अब अगर मान लो कोई point space में है तुबारा से मैंने diagram मनाया कोई point space में है let's say space में यहां कहीं पर है बट बोर्ट आप कैसे लिखोगे देखो आप x axis के along x distance चलोगे y axis के along y distance चलोगे और z axis के along z distance चलोगे तब जाके उस point पहुंचोगे इसके coordinate हो जाएंगे x,y,z तो कोई ऐसा point जिसके तीनो ही coordinate non-zero है ध्यान से सुनना तीनो ही coordinate मान लो non-zero है तो उस case में वो point space में लाई करेगा कहा लाई क पहते basic की हैं इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़े है basic की जो हम लोग during the question बीच-बीच में करते जाएंगे चलो गया शुरू करे 11.1 का पहला question क्या कहेता है a point is on the x axis what are its y coordinate and z coordinate तो यार अभी-अभी हमने पढ़ा basic के अंदर कि अगर x axis पर कोई point लाई करता है दुबार और x coordinate को x मान लेते हैं क्योंकि यह distance अगर x बोल दिया तो यह x,0,0 हो जाए तो यह और y और z coordinate क्या हो जाएंगे वो दोनों 0 हो जाएंगे उस नाम से यही पूछा है ठीक है खतम आगे बढ़ते हैं next question की तरफ चलते हैं अगला question a point is in the x,z plane कोई point है जो x,z plane में लाई कर रहा है दुबारा diagram बनाएंगे x axis, y axis and z axis ठीक है और अगर x,z plane की बात करें तो यह वाला plane आपका x,z plane होगा नीचे वाला ठीक है इस पर कोई point है लेट से यह कोई point है जो x,z plane में लाई कर रहा है तो इसके coordinate हो जाएंगे लेट से यह point element इसको n बोल देते हैं तो जाएगा x,0,z तो इसका y कोईडिनेट क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा इसमें किसी को बहुत ही basic लल्लू पल्लू चिल्लर सवाल चल रहे हैं आगे बढ़ते हैं question number third, यह third question है अचा यह octane के बारे में यहाँ पर पूछा गया है तो मैं थोड़ा सा octane का आपको एक idea देता हूँ octane क्या होता है तो देखो यार, तीन coordinate axis होती है हमारे पास तीन coordinate axis है, x axis, y axis and z axis ठीक है, x axis, y axis and z axis यह हो गया origin उनका intersection point तो अगर मैं octane की बात करूँ तो थोड़ा सा यहाँ पर आपको तीन ऐसे coordinate axis थोड़े से हवा में लेके समझने पढ़ेंगे इस तरीके से हम लोग अगर समझें, यह x axis यह y axis और भार की तरफ निकलावा z axis तो यह आगे पीछे भी बढ़ेंगे इनको आगे पीछे भी हमें बढ़ाना पड़ाएगा, जैसे अगर x axis की बात करें तो यह इस तरफ पूरी बढ़ेंगी, x axis यह पूरा x axis इसको हम negative part of x axis यह positive part of x axis है, ऐसे ही y को थोड़ा नीचे बढ़ाना पड़ेगा, यह y dash हो जाएगा, ऐसे ही z को नीचे बढ़ाएगे, तो यह z dash हो गया, इस तरीके से आप देखें, तो थोड़ा सा feel करें, 3D में इसको feel करें कि आपको यहाँ पर 8 अलग-अलग खाची दिखेंगे, 8 अलग-अलग octane बन गए, box को मैं octane बोल रहाँ, तो अलग-अलग octane बन गए, और हर एक octane के अंदर आप देखो, यह sign convention of according to the axis, जिसे अगर मैं बात करूँ, सबसे पहला box इस तरफ लिया जाता है, उपर-उपर के 4 ऐसे लेते हैं, फिर पीछे के 4 ऐसे लेते हैं, तो सबसे पहला जो यह राइट है, इस तरफ फर्स्ट क्वाडरेंट के हिसाप से कर देखें, यहां पर फर्स्ट octane बनता है, जिसके अंदर x-axis, y-axis positive होती है, x-axis और y-axis positive है, और z-axis का यह पीछे वाला हिस्सा इसमें use होता है, जो कि negative है, yes or no, ठीक है, ओके बिटा, तो देखो यार octane की अगर हम बात करें, तो first octane जो होता न, वो आगी की तरब उबरा हुआ होता है, तो first octane में x-axis, y-axis और z-axis तीनो positive हम लेके चलते हैं, first octane में x, y, z, तीनो positive होते हैं, और ऐसे ही इधर first octane, फिर इधर second octane, फिर नीचे third octane, फिर fourth octane, फिर ऐसे ही पीछे 4 octane मनेंगे, त उसके इसाब-साब sign convention यहाँ पर हर एक का, हर एक coordinate का लिख सकते हैं, ठीक है, जैसे अगर first point की बात करें, तो यह first octane में लाई करेगा, कहा लाई करेगा, फिर इसके अंदर तीनो ही x, y, z positive है, ऐसे ही आप सारे लिख सकते हैं, सारे के सारे points के octane आप बहुत आसानी से लिख सकते हैं, ठीक है, आगे चलते हैं, अगला question, question number fourth, अब ध्यान से समझना है, यह feeling the blanks type का question है, पहला question इसके अंदर दिया है, the x-axis and y-axis, taken together, determine a plan, known as, देखो यार, अगर मैं first question की बात करूँ, तो x-axis और y-axis को अगर आप साथ-साथ लेते हैं, यह diagram आप बरट लो, यह diagram में हर question में कहीं ना कहीं बनाता हुआ दिखूंगा आपको, यहां पर हो गया point of intersection point, origin, अब x-axis और y-axis को साथ में लेकर के कौन सा plane, determine होता है, तो यहां पर यह x-axis है, यह y-axis है, तो यह वाला जो plane है, इसको हम मोलेंगे x-y plane, x-axis और y-axis से कौन सा plane बन रहा है, x-y plane बन रहा है, इ मतलब x-y plane में किसी भी point के coordinate कैसे लिखे जाते हैं, बहुत ही आसानी सा आप इस question का answer दे सकते हैं, point number 2 का, दुबारा से diagram बनाया, यह x-axis, यह y-axis, यह z-axis, यह बनगे आपका x-y plane, इस x-y plane में अगर कोई point आप लेते हैं, let's say, point हमने लिया, यहां पर l, तो इस point का z coordinate 0 होगा बाकी x-coordinate और y-coordinate non-zero होगे, तो उसने हम से पूछा है, क्या पूछा है, the coordinate of the point in the x-y plane are of the form, x, y, 0, इस form में हो जाएंगे, ठीक है, पहले वाले question का answer तो होई गया था, x-y plane, अब अगर number 3 question की बात करें, coordinate plane divides the space into 8 octanes, यह भी हमने पिछले वाले question में देखाता है, कि 8 अलग आगे चलते हैं, तो यह exercise 11 point यहां पर हो गई, खतम, शुरू होती ही खतम हो गई, ठीक है, आगे चलते है exercise 11 point 2 में, find the distance between the following pair of point, तो सबसे पहले हम distance formula के बारे में थोड़ी बात कर लेते हैं, distance formula हम केसे पढ़ने वाले हैं, तो heading हो जाएगी distance formula, ठीक है, बहुत यहां तो समझना, जो class 11th में आप one x section वाले part में पढ़के आते हैं, straight line के अंदर, point and straight line के अंदर, जो distance formula होता है, परे खहल से 10th से ही शुरू हो जाता है, वही distance formula यहां use होगा, लेकिन सिप z coordinate include हो जाएगा, ठीक है, और distance formula के अपने अप समझना, मैं सारी चीजे समझा देता हूँ, सबसे पहले एक छोटे से diagram से समझते हैं, let's say यह point A है, और यह कोई point उससे कुछ दूरी पर B है, A point के coordinate x1, y1, z1 है, B point के coordinate x2, y2, z2 है, और इन दोनों points के बीच की distance हमें find करना है, ठीक है, तो दोनों points के बीच की distance find करने का formula हो ज y2-y1 का whole square, plus z2-z1 का whole square, that's it, यह हो गया formula सबसे पहला जो आपको याद रखना है, यह part अगर हटा दो, तो यह portion आपने पड़ा हुआ है, यह portion आपने देखा हुआ है, ठीक है, ओके, पुरानी class में हमने देखा, यह distance formula इस तरीके से बनता है, अब इसी के बहुत सारे applications है, यह first part मान लेते हैं इसको suppose, अब second part, किसी point की, let's say, एक point space में ले लेते हैं, x-axis, y-axis, z-axis, यह origin हो गया, जिसके coordinate 0, 0, 0, और कोई यह point P consider करते हैं, space के अंदर, जिसके coordinate x, y, z लेते हैं, तो किसी point P की, जो की space के अंदर lie कर रहा है, origin से distance कैसे लिखी जाती है, तो origin से distance का formula OP हो जाएगा, root over, इसी formula का यह application है, इसी formula से बन रहा है, same formula अप्लाएगरो, x2-x1 का whole square, plus y2-y1 का whole square, plus z2-z1 का whole square, तो भीया देखो, यहाँ पर ध्यान से formula क्या बन जाएगा, यह बन जाएगा, x2 square, plus y square, plus z square, यह किसी भी point की origin से distance का formula होता है, जो कि आपको या रखना है, को doubt है, इसमें किसी को, नहीं, बहुत simple है, अब आगे चलते हैं, point number third पे बात करते हैं, बहुत यहां से समझना, कोई एक point है P, जो कि space में है, इसके coordinate x, y, z हमने ले लिए, इस P point की x axis, y axis, z axis, x y plane, y, z plane और z x plane के किसी ना किसी point से distance के से measure की जाती है, वो सारे formula में या line से लिखने जा रहा हूँ, तो अगर मैं P point की x axis के किसी point से distance लिखूँगा, तो पीटा formula बनेगा, under root में y square plus z square, कैसे बनेगा sir, हम कैसे माल लेंगे, यह x axis पे कोई भी point के coordinate होते है, x, 0, 0, yes or no, बिल्कुल sir, तो y और z 0, 0 है, अना x तो x ही है, तो जब आप यह formula apply plus y minus 0 का all square, plus z minus 0 का all square, तो ultimately क्या बनेगा under root में, y square plus z square, x के along अगर आप निकाल रहे, x axis से distance, x को missing कर दो, वाकि y और z में answer लिख दो, ऐसी अगर y axis से distance निकालना है, तो formula बन जाएगा under root में x square plus z square, y missing कर दिया है, यह पे y को हटा दो, अगर z axis के किसी point से distance निकालना है, तो formula बन जाएगा under root में x square plus y square, simple, बहुत simple से formula है, आगे बढ़ते हैं, अब plane से distance निकालते हैं, बान लो, इसी p point की x y plane से distance बताना है, यहार x y plane का कोई भी point का coordinate क्या होता है, x, y, 0, distance formula लगाओगे, तो x और y निपड जाएगे, under root में z का square बचेगा, चुकि बाहर निकलेगा, त अगर y z plane से distance निकालना है, देखो यार, यार, याद करने का तरीका भी सिखाते चलता हूं, साथ-साथ, अगर x y plane से इस point की distance निकालना है, तो x और y को ignore कर दो, z coordinate है, उसे mode लगा के बाहर लिख दो, y z plane से distance निकालना है, तो आपके बार x यहाँ पर missing है, तो mode of x answer आजाएग z plane से distance निकालना है, तो answer हो जाएगा mode of y, इस पूरे का screenshot ले ले लेना, यह बहुत important formula है, जो आपको अभी question के दोरान काम आने वाले है, चलो भया, तो शुरू करें, distance निकालना है, आओ एक एक करके सारे question को निप्टाते हैं, पहला question, थोड़ा direct करेंगे बटाना, चलो पहल question है, तो मैं थोड़ा सित्मिनांग से समझा रहेता हूं, सारी चीज़े basic से, distance between two points निकालना है, तो पहला question अगर हम करने जा रहे हैं, तो इसको हम x1, y1, z1 और इस point के coordinate को x2, y2, z2 assign कर देंगे, यह assign कर दिया हमने, अब बस distance formula लगा दो सिधा सिधा, तो भी आदे को formula अगर देखा जाए, इसको a मानले, इसको b मानले, तो a, b के भी इसकी distance का formula होता है, under root में x2 minus x1 का whole square, plus y2 minus y1 का whole square, plus z2 minus z1 का whole square, यही होता है formula, बिल्कुल सरी ही होता है, तो a, b के भी इसकी distance हो जाएगी, root over, यह रहा है x2, यह रहा है x1, तो जाएगा, 4 minus 2 का whole square, plus पहला question है, मैं basic से सारी चीज़े समझा रहा हूँ, बाकि वो तीनों question अपन उड़ा देंगे, direct, y2 minus y1 का whole square, मतलब 3 minus 3 का whole square, plus z2 minus z1 का whole square, that is 1 minus 5 का whole square, simple है, आज हो, calculate करते हैं, तो यह बन जाएगा, देखो ध्यान से, 4 minus 2 is nothing but 2, 2 का square हो जाएगा 4, plus 3 minus 3, 0 हो जाएगा, 0 का square, 0 होगा, उसको लिखेंगे नहीं, 1 minus 5 is minus 4, और minus 4 का इसके रोजाएगा, plus में 16, ठीके, तो बैटा 16 और 4, 20 मतलब की root over 20 आपका answer आजाएगा, पीछे unit जरूर लगाए, इस root 20 को आप 2 root 5 भी लिख सकते हैं, ठीके, ऐसा भी लिख सकते हैं, पीछे unit जरूर लगाए, क्योंकि distance की कोई ना कोई तो unit रही होगी, मिटर, 70 मिटर, किलो मिटर, कुछ तो रहा होगा, तो उस लिहाज से आप answer दे देंगे, चलो भी, आगे चलते हैं, अब सेकेंड कोशन की तरफ बात करते हैं, अब थोड़ा direct करेंगे, x1, y1, z1, x2, y2, z2 को apply कर दो, बस महाँ पर assign कर दो, x1, y1, z1, x2, y2, z2 assign कर दिया, अब लगा दिया distance formula, ठीक है, आज वो फिर distance formula लगाते हैं, तो formula हो जाएगा, let's say, यह point A है, वो point B है, तो दोनों point के भीच की distance हो जाएगी, root over, 2 minus minus 3, का whole square, plus 4 minus 7 का whole square, plus minus 1 minus 2, का whole square, ऐसा कुछ हो जाएगा, बिल्कुल sir, तो a, b हो जाएगा, root over, जान से देखनो, minus into minus plus होता है, ठीक है, minus into minus plus होता है, तो यह हो जाएगा, 2 plus 3, that is 5, 5 का whole square, 25, plus 4 minus 7 is minus का 3, minus 3 का whole square करेंगे, तो 9 हो जाएगा, plus minus 1 minus 2 मिलके minus 3 हो जाएगा, minus 3 का whole square, फिर से 9 हो जाएगा, बिटा a, b आ जाएगा, हमारे पास finally, 25 और 18, यह हो जाएगा, 8, 5, 13, 43, मतलब, root over 43 unit हमारा answer हो जाएगा, कोई calculation हो, तो प्लीज इसमें देख लेना, mistake अगर हो जाए, तो सुधार लेना, ठीक है, आगे चलते हैं, third question पे बात करते हैं, तो दोनों point के बीच की distance हो जाएगा, root over, one minus minus one का whole square, plus, ज्यांसे समझना, minus three minus three का whole square, plus four minus minus four, का whole square, ठीक है, यह distance निकल करके आ रहिए, root over, one minus minus one, that is two, two का square four, minus three minus three minus का six, minus six का square करेंगे, तो plus 36, plus four minus minus four, that is eight, eight का square, 64, कितना हो जाएगा, 36, 44, 44, 104, तो answer हो जाएगा, root over 104 units, इसको आप prime vectorize करके थोड़ा और, अलग तरीके से लिख सकते हैं, बाकि इतना भी लिख देंगे, तो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, इसमें, पर बात करते हैं, point क्या क्या दिये हैं, इदर लिख देते हैं, two minus one three, and, minus two, one and three, इन दोनों के बीच के हमें distance निकालना है, इसको p माल लेते हैं, इसको q माल लेते हैं, तो p q distance हो जाएगी, root over minus two minus two का whole square, plus one minus minus one का whole square, plus three minus three का whole square, right, अब देखो जड़ा calculation किया है, इसके अंदर, minus two minus two minus four minus four का whole square plus sixteen, one minus minus one, that is one plus one two, two का whole square four, three minus three, zero ही हो जाना है, इसका value zero हो जाएगा, तो 16 और 4, 20, मतलब root 20, उसको two root five लिख देंगे, इतना unit answer आजाएगा, clear है, तो यह हमने distance formula के question, यहाँ पे हमने सारे खदम कर दिये, अब distance formula के अपने कुछ applications और हैं, जो कि हम लोगों को पढ़ लेने चाहिए, तो मैं आपको पहले समझा रहेता हूँ कि co-linear का मतलब क्या होता है, फिर उसके बाद इस question को करेंगे, ध्यान से समझना, co-linear, co-linear का मतलब होता है, एक ही line में लाई करना, 3 point आपको दे रखे हैं, A point, B point और C point, उन 3 point को मिलाने से अगर एक line मनती है, या ऐसा समझ लो कि वो 3 point एक ही line के उपर लाई करते हैं, तो इसका मतलब यह 3 point ABC कैसे हैं, यह co-linear है, यह points कैसे हैं, co-linear है, ठीक है, अब condition क्या है, co-linearity की, जो की distance formula से हमें समझनी है, कि देखो यार, यहाँ पर, A point से लेकर के, B point के बीच की जो distance है, वो आप calculate कर लो, let's say, यह कोई distance आजाएगी, कुछ भी आजाएगी, जो भी आप मानना चाहें, वो मान ले, फिर आपने B से लेकर C के बीच की distance निगाल ली, फिर आपने यह observe किया, कि A से लेकर B के बीच तक की जो distance है, वो, और B से लेकर C तक की जो distance है, उन दोनों का जो addition है, वो A से लेकर के C के बीच की distance के बराबर आ रहा है, मान लो यह distance P है, यह distance q है, small q ले लेते हैं, और यह distance r है, तो p plus q is equal to r आ रहा है, तो उसका मतलब यहाँ पर points कैसे होंगे, को linear होंगे, दो distance का sum तीसरी के बराबर आता है, मतलब points को linear होते हैं, यह हमेशा याद रखें, ठीक है, तो distance formula से हम पहले दो-दो points के बिच की distance निकालेंगे, फिर देख distance निकालते हैं, खोड़ा direct करेंगे, ठीक है, तो हमने निकाला, 1 minus minus 2, that is, 1 plus 2, 3 का square 9, 2 minus 3, minus 1 का square 1, 3 minus 5, minus 2 का square 4, तो यह हमने calculate कर लिया, कितना आता है, जब आये, देखो, एक बार ही, यह आ रहा है, हमारे पास, root 14 आ रहा है, कितना रहा है, root 14 units, इतना कुछ आ जाएगा यह, अब हम B से लेकर, C के बिच की distance निकालते हैं, ठीक है, B point से लेकर, C point के बिच की distance, तो यह हो जाएगा, 7 minus 1, that is 6, 6 का square 36, 0 minus 2, minus 2 का square 4 हो जाएगा, minus 1, minus 3, 4, 4 का square हो जाएगा, 16, अब देखो, जब रहा है, यह, कितना आता है, 16, और 4, 20, 20, और 36, 56 हो जाएगा, root 56, 14, चोके 56, मतलब, 2 root 14 लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं, 2 root 14, अब हम C से लेकर, A के बिच की distance निकालते हैं, या A से C के बिच की distance बोल दो, A की बात है, तो A से C गए, तो 7 minus minus 2, तो 9, 9 का square हो जाएगा, 81, plus 0 minus 3, minus 3 का square हो जाएगा, plus 9, plus minus 1 minus 5, मतलब, minus 6, minus 6 का, 36 हो जाएगा, clear है, अब जब रहा है, इनको 8 करो, 81, 90, 90, और 36, 126, root over 126, क्या यह 3 root 14 के बराबर होगा, क्या, एक बाद चेक करते हैं, जब 3 root 14 को solve करेंगे, तो 3 अंदर जाएगा, तो 9 into 14 हो जाएगा, 9, 36, हाँ, ठीके, root 126 हा रहा है, मतलब, root 126 can be written as 3 root 14 units, तो यहाँ पर आप आर राम से देख सकते हैं, कि यह दोनों distance का जो sum है, A, B और B, C का जो sum है, वो C, A के बराबर आ रहा है, यह सुन, यहाँ पर हम लिखेंगे, since A, B plus B, C is equal to A, C, क्योंकि A, B है root 14, B, C है 2 root 14, और C, A है 3 root 14, तो हम बोलेंगे, कि points जो है, वो collinear है, therefore, given points are collinear, sorted, आसान, चलो है, आगे चलते हैं, verify the following, अच्छा, अब यह triangle की regarding और parallelogram या उनके regarding थोड़ा सा distance formula का इस्तमाल यहाँ पर हो रहा है, तो हमें हर एक triangle और हर एक quadriletal की condition पता ही है, कि जैसे अगर हम बात करें, equiletal triangle की, तो equiletal triangle में तीनों की तीनों sides की length जो होती हूँ, बराबर होती है, मतलब तीनों side की length हम vertices की help से distance calculate करें जो, तीनों distance अगर बराबर आए, तो वो equiletal है, अगर दो distance बराबर है, तीसरी बराबर नहीं है, तो वो iso scales triangle होगा, अगर तीनों ही distance बराबर नहीं है, तो scale and triangle होगा, दो distance में, दो distance का relation ऐसा आ रहा है कि, दो distance के square का सम तीसरी के बराबर आ रहा है, तो हम बोलेंगे राइट एंगल ट्राइंगल को डिनोट करना है इस तरीके से तो यहाँ पर थोड़ा सा वैसे हमें calculate करना है हरे question को तो आप फड़ा-फड करते हैं पहले question को solve करते हैं verify the following these are the vertices of isocellus triangle ट्राइंगल पहले बना लेते हैं यह a point यह b point यह c point a उठा के रख दिया है यहां से 0 7-10 b हो जाएगा 1 6-6 c point हो जाएगा 4 9 and minus 6 ठीक है अब हम फड़ा-बट से सारी distance calculate करते हैं देखो बटा ab के भीश की distance निकाली तो यह जाएगा root over ज्यान से समझना 1-0 का square मतलब 1 का square 1 6-7 that is minus 1 का square 1-6 plus 10 मतलब की चार चार का हो जाएगा 16 तो 16 और तो 18 रूट 18 आंसर आजाएगा पहली distance root 18 आगी अब हम BC की distance निकालते हैं तो BC की distance हो जाएगी कितनी देखो ज्यान से 4-1 3 3 का हो जाएगा 9 9-6 9-6 करेंगे तो 3 3 का square फिर 9 हो जाएगा माइनस 6 माइनस 6 प्लस 6 तो यह माइनस 6 प्लस 6 जीरो जाएगा 9 9 8 मतलब रूट 18 आगया दो साइट की लेंद तो बराबर आ गई अब तीसरे की अगर रूट 18 ना के कुछ और आई तो हम बोलेंगे कि आईसो सेलेश ट्रेंगल वह ट्रेंगल होता है जिसमें दो साइट की लेंद आपस में एक्वल होती है एक्वल ठीक है टू साइट सेक्वल अब हम सीए के बिश की डिस्टेंस निकालते हैं यह जाएगा रूट वगर यह मैं से सी किया तो 4-0 का इसकेर 16 9-7 2 का इसकेर 4 प्लस-6 प्लस-10 4 का इसकेर 16 ओविएसली यह 16-16 32-4 36 मतलब 6 आ रहा है छोटा आ रहा है यह इन दोनों से छोटा आ रहा है बढ़ा रहा है रूट 18 कितना होगा रूट 14 रूट 16 फॉर हाँ छोटा बढ़ा आ रहा है जो भ दिख रहा है क्लियरली कि दो साइट की लेंध बराबरे तीसरी से इकवल नहीं है तो हम बोलेंगे कि यह इसके पॉइंट से और हमने वेरिफाय करना था वेरिफाय हमने कर दिया आगे चले अगले कोश्चन की तरफ सेकेंड कोश्चन हमारे सामने स्क्रीन पर है इस बार हम मैं कंडिशन जानता हों कि अगर बेस का इसकेर प्लस परपेंडिकलर का इसके बराबर हैइपोटेनिस का इसके रहा तो हम बोलेंगे कि यह राइट अंगल ट्रांगल के वाट ईसे तो मैं आप यह यह पॉइंट नहीं कर रहा हूं मैं सिधा-सिधा पहले डिस्टेंस यह रूट 18 आ जाएगा अब हम निकालेंगे बी-सी बी-सी की लेंद कितनी आएगी बैटा देखो बी और सी किया तो 4-1-4-1-4-1-4-1-3-9-6-9-6-9-6-0 जाएगा तो 9-9-8-10 आ गया और सी ये के बारे में अगर बात करें चार में से जीरो गया तो 16 अरे चार में से जीरो गया तो चार चार का स्क्राइब 16 अब यार पीछली कोशन में बेसा ही कुछ था बट कई पर यह ऐसा देखा गया है कि आई से लेस्ट राइंगल ट्रेंगल का है केंसे यह दोनों में से कोई एक दूसरे से रिलेट करतें बट यहां पर फिर लिया देखो इन दोनों लेंथ का मैंशकोर का अगर आप सम इसका भी वेल्यू 18 आ जाएगा और 6 का इसके रोगा 36 तो 36 बराबर 36 आतावत दिख रहा है इसका मतलब हैंस यह जो पॉइंट से यह वेरिफाय हो गए है कि यह राइट एंगल ट्राइंगल के वर्टाइस आगे बढ़ता है अगला है अब हमें इसके बना लो डाइगो बना लो क्योंकि कंडिशन पता होनी चाहिए पैरलेलो क्राम में आमने सामने की साइट के लें बराबर होती है मतलब 310 बराबर बी सी आना चाहिया एंड बी बराबर कितना आना च्यहिए द्शी आना चाहिए और ब्रेलेलो क्लां के डाइगोनीद होते हैं यह भी आपको ध्यान रखना है पेलर डाइग़ए राइडकोल कौन सा है AC is not equal to BD होना चाहिए यह condition follow होनी चाहिए मतलब अगर आप distance formula की बात करें तो आपको एक दो तीन चार पांच छे बार distance formula लगाना है लगाना ही पड़ेगा ठीक है आओ चोलो निकालते हैं फिर सारी distance पहले AD के भीच की distance निकालते हैं AD यह वाली distance निकाल रहे हैं यह जाएगा रूट और तू माइनस माइनस वन थी का इसक्वर 9 माइनस 3 माइनस 2 5 5 का इसक्वर 25 माइनस को इग्नोर कर देना बिटा 4 माइनस 1 3 का इसक्वर 9 कितना जाएगा 9 नो 18 और 25 अठारा प्लस 25 आट पांस 13 दो तिनों चार रूट 43 हो जाएगा यह रूट 43 ठीक अब BC निकालते हैं BC वाली length BC की length कितनी हो जाएगी 4 माइनस 1 3 का इसक्वर 9 7 माइनस 2 5 का इसक्वर 25 8 माइनस 5 3 का इसक्वर 9 हो जाएगा कितना हो गया 9 9 18 और 25 से मागया वेटा रूट 43 पतलब आमने सामने की side तो बराबर ही है अब हम निकाल देंगे AB और CD AB की length निकालेंगे पहले द्यान से देखो AB AB की length हो जाएगी 1 माइनस माइनस 2 का इसक्वर 4 माइनस 2 माइनस 2 4 4 का इसक्वर 16 5 माइनस 1 4 का इसक्वर 16 16 16 32 32 34 36 मतलब कि यह 6 आ जाएगा AB की length आगे बेटा 6 ठीक अब हम निकालेंगे CD की length तो जाएगा root ओगर 4 माइनस 2 का square मतलब 2 का square 4 अरे क्या कर दिया अरे एक मिनिट 4 माइनस 2 2 का square 4 हो जाएगा बटा 16 लिख दिया जो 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 7 माइनस 3 कितना जाएगा 4 4 का square हो जाएगा फिर से 16 अगले वाले का लिख देता गया 8 माइनस 4 4 का सब्सक्राइब यहां तक का तो मामला sorted है आमने सामने की length साइट की length बराबर है अब diagonal की length देख लेते हैं AC निकाल लेते हैं और BD भी निकाल लेते हैं देखो यार AC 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 4 माइनस माइनस 1 5 का square 25 अंडर रोट के अंदर और 7 माइनस 2 9 का square हो जाएगा 81 प्लस ज्यान से समय ना इदर 8 माइनस 1 यह हो जाएगा 7 7 का square 49 यह कुछ आ रहा है बेटा 5 और 6 और 9 15 पांच और 8 13 और दो पंदरा रूट 155 हो रहा है कि देख लेंगे कोई भी calculation mistake हुई होगी तो BD से पता चल जाएगा यह अन इक्वल आने चीवे से बीडी हो जाएगा 2 माइनस 1 1 का square 1 माइनस 3 माइनस 2 माइनस और माइनस 2 प्लस 1 1 का square फिर से 1 4 माइनस 5 1 का square 1 लो भी है यह तो बहुत ही छोटा आगया रूट 3 यहां से clearly पता चल रहा है कि AC is not equal to BD वो सारी condition यहां पे fulfill होती है जो हमें चाहिए थी इसके लिए हम बोलेंगे कि यह verify होता है कि यह चारो vertices parallelogram के vertices आगे बढ़ते हैं अगले question की तरफ चलते हैं find the equation of the set of points which are equidistant from this two point okay condition की इसाब से गर चलें तो एक point ऐसा मान लो P जिसके coordinate x y z लेट कर लिए हमने और यह दो point से equidistant है यह point A बोल दिया यह point B बोल दिया यह के coordinate हो जाएगे 123 इक के coordinate हो जाएगे 32 and minus 1 तो यहार सामने वाले न यह कहा है कि PA बराबर PBA उस हिसाब से आप एक set of points निकाल के बता दो ठीक है set of points का मतलब एक locus हमें बताना है क्या बताना है locus बताना है अंडरूठ हट गया भी आ ब सादिया हमने क्वालीस क्साटों सब्सक्राइब आगर पीपी की बात करें प्लस होलीस क्योलिस्क्राइब बेटा a plus b का holy square और a minus b का holy square हर बच्चे को आता होगा मैं यह मान के चल रहा हूं तो लगाना है हर जगे यह पर आपको लगाना है बट लगाने से पिले आप यह उफजर कर लो कि यह दोनों तो same time से cancel हो जाएंगी पाट दो उनको पहले और कुछ है कैस में और कुछ नहीं है जोगों भी बच्रा सब open कर दो इसको open करेंगे a square plus b square minus का 2ab यह open किया a square plus b square minus का 2ab इसको open किया a square plus b square minus का 2ab a square plus b square plus का 2ab कोई गर्बर हो तो देख ले ना x square x square z square से z square cancel और कुछ है जो कट रहा है और कुछ नहीं है कि वन से वन और काट दो वन से वन गट रहा है नाइन से नाइन भी गट रहा है जो बच रहा है वो सब आपका लोकस है तो माइनस इधर बुला लिया तो यह जाएगा प्लस का 4x उदर से और को ना जाएगा 2z इधर जाएगा तो माइनस का 8z is equal to 0 और हलका कर दो 4 से इसको x minus 2z बराबर 0 यह आपका set of points है यही आपका लोकस है जो आपसे मांगा गया था फिर है तो हमने निकाल दिया लोकस set of points आगे बढ़ते हैं find the equation of the set of points P the sum of whose distance from these and these points is equal to 10 अभी अच्छा कोश्चन है यहाँ पे आप distance equal नहीं है आप distance के इसकोर का sum 10 के बराबर है तो अगें हम मानेंगे तो वैसा ही कुछ P point को यहाँ लेट कर लिया x y z ठीक है और P point से इधर A point इधर B point A point के coordinate हो जाएगे 400 P point के coordinate हो जाएगे minus का 400 ठीक अब यह distance और यह distance के square का sum square का sum नहीं the sum of whose distances from these two points is equal to 10 मतला अब सामने वाले ने बोला है कि PA plus PB की value 10 है ठीक है PA plus PB 10 है तो अब यहाँ पे थोड़ा समझदारी से whole square करना पड़ेगा ठीक है हो जाएगा पेटा आपका P से एक ही distance यह जाएगा एकस माइनस 4 का whole square plus y-0 का whole square z-0 का whole square plus PB PB कितना हो जाएगा यहां से PB की अगर बात करें तो यह जाएगा एकस माइनस माइनस 4 that is equal to x plus 4 का whole square plus y square plus z square is equal to 10 दिया हुआ है question के अंदर ठीक है अब आपको यार दोनों तरब squaring करनी पड़ेगी क्या करनी पड़ेगी squaring और squaring भी एक बार से काम नहीं चलेगा दो बार करना पड़ेगा पहले एक बार करते हैं जब आप एक बार squaring करोगे तो यह बन जाएगा a square plus b square plus 2ab तो 2ab में फिर से वापस आपके पास under root की terms बनेगी एक काम करते हैं इसको उदर ले जाके करते हैं करना तो खेर दो ही बार अपने को इसको उदर ले जाके करते हैं ठीक है तो squaring करी दिया समझो मैंने चलो लिख देते हैं पहले एकस माइनस 4 का whole square plus y square plus z square का under root is equal to ध्यान से समझना इदर तो आएगा 10 minus under root के अंदर x plus 4 का whole square plus y square plus z square अब आप कर दो दोनादर आप squaring ब्रेकेट लगाया squaring कर दिया ब्रेकेट लगाया squaring कर दिया अब जब यहां under root हटा तो क्या बचा यह बचा इसको open करते वह लिख रहों में a square plus b square minus का 2a b plus y square plus z square as it is ठीक है a square plus b square plus 2a भी लिख दिया स्वरी minus का 2a भी लिखना था minus का 8x इस तरफ अगर देखें तो a square मतलब 10 का square plus b square करेंगे तो इसका whole square खुलेगा और उसमें भी x plus 4 का whole square open ही कर दिया मैंने यह मैंने a square plus b square लिखा अब 2a भी लिखेंगे 2 into 10 मतलब यह जाएगा 20 into b कितना है x plus 4 का whole square plus y square plus z square यह सा कुछ है अब देखो कुछ cancel cancel हो रहा है उसको काटा कुटा कर दो x square y square z square से पूरा कड़िया अब जो कुछ भी अच्छा 16 से 16 भी कट रहा है 8x को इदर बुला लो 8x को इस तरफ बुला लो 10 का square भी इदर आ जाएगा तो यह हो जाएगा माइनस का 8x माइनस का 100 और उदर से plus का 8x आया तो यह माइनस का 16 x हो जाएगा है माइनस common ले लिया माइनस मैंने common ले लिया और माइनस का 4 common आ रहे है actually minus 4 common ले ले लेते हैं तो 16 और 100 से 4 common ले लिया, minus 4 भारा जाएगा तो यहाँ 25 और यहाँ 4 बचेगा ऐसा कुछ आ जाएगा ठीक है इस इकल टू कितना चल रहा है 20 टाइंस ओफ अंडर रूट के अंदर एक्स प्लस 4 का होल स्केर प्लस Y स्केर प्लस Z स्केर अब यह 4 से काट अब 20 को 5 बार अब दोनों तरफ दुबारा स्केरिंग कर दिया फिर से दुबारा यह 5 को लेते वे हैं बचेगा जिसको ओपन करेंगे तो A स्केर प्लस B स्केर प्लस 2AB 25 का 100 दूना 200 200 X इकल टू 5 का स्केर 25 और इस तरफ अंडर रूट हटा A स्केर प्लस B स्केर प्लस 2AB प्लस Y स्केर प्लस Z स्केर बचेगा क्यालकुलेशन थोड़ी हाइफाई है इसके अंदर बच कर लेंगे निपट लेंगे कोई दिक्कत नहीं है 15 X स्केर प्लस 625 प्लस 200 X इस इस इकल टू 25 X स्केर यहां पर बचेगा Y स्केर को पहले लिख देते है 25 Y स्केर 25 Z स्केर प्लस 25 आटे 200 200 X और 4 का स्केर 16 इंटो 25 सोला दोना 328 चालिस यह 400 हो जाएगा यह कैलकुलेशन हटा देना ठीक है अब सबको एक तरफ ले जाओ 16 X स्केर उदर गया तो 16 29 X स्केर बचेगा 25 Y स्केर 25 Z स्केर इस इनका काम तमाब हो गया 200 X से 200 X कैंसल हो रहा है बहुत बढ़िया 625 उदर जाएगा 400 के पास पर जाएगा माइनस का 225 इकल डू जिरो यह ऐसा कुछ आपका सेट आप पॉइंट सब्स ठीक हो तो प्लीज सेक कर लेना अच्छी खाजी कैलकुलेशन कर वाली हमसे हैं पर तो यह हो गई हमारी एक्सर साइस पर इसके कोश्चन क्या केते हैं वो समझते हैं अच्छा थ्री वर्टाइसे सो पर पैरलेलोग्राम ABCD आर ABC दिया है अब इस सवाल को समझने से पहले एक छोटी सी बात आपको समझनी चाहिए और वो बात यह है कि सपोस्ट कोई पैरलेलोग्राम है लेट से यह ABCD पैरलेलोग्राम है और इसके दो डाइगोनल है पहला यह वाला और दूसरा यह वाला तो AC और BD इसके दो डाइगोनल एगोनल इनको ले करके एक छोटा से चोटा सा फॉर्मुला है ऐसा बोल दो कॉंसे बोल दो प्रॉपर्टी बोल दो यहां पर डाइगोनल की स्पेलिंग में क्या एक खाए खा गया में ऐसा पुछ ठीक है डाइगोनल एबी और एसी जो है एबी एसी नहीं एसी और एडी जो है डाइगोनल एसी एंड बीडी और बाइसेक्ट तो इच अदर इसका क्या मतलब है यह कंडिशन है जो आपको याद रखनी है हमेशा ठीक है डाइगोनल्स इसका यह मतलब होता है कि जो डाइगोनल्स होते हैं वो जिस पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रहे होते हैं यह इस पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं यह इनका बाइसेक्टिंग पॉइंट होता है मतलब यह मिट पॉइंट होता है इसका डाइगोनल एसी का और डाइगो से दिख रहा है कि यह एक ही point पर लाई कर रहे हैं मतलब यह point side है दोनों के midpoint AC का midpoint और BD का midpoint coincide कर रहे हैं मतलब ऐसा बोला जा सकता है therefore करके midpoint of AC is equal to midpoint of BD बस यह condition याद रखे ठीक है इससे आपका सवाल सवन हो जाना है आप चलो सवाल पर चलते हैं यह आपको चार तीन वर्टेक्स दिये हैं चोथा निकालना है तो पहले diagram बना लेते हैं diagram बनाते हैं एक के coordinate कितने है 3-1 & 2 दी के coordinate कितने दिये है 1-2-4 दी point के coordinate आपको दिये है माइनस 1 1 & 2 और दी point के coordinate को आप मान लो खुछ भी जो आपका मरजी हो है प्रियंका कट्रिना और कियारा जो मानना है मान लो मैंने alpha बिटा गावा मान लिया अब यह बना दिया हमने पहला diagonal ऐसी और यह बना दिया मैंने दूसरा diagonal बीडी और मुझे पता है कि diagonal के जो midpoint है वो उनको नहीं पता होता है midpoint formula क्या है यह section formula का एक one of the case होता है ठीक है जिससे suppose दो point को join करने वाला कोई line segment है यह line segment मेरा बना दिया एक एक coordinate मान लो x1, y1, z1 पी के coordinate हमने मान लिए x2, y2, z2 इस line segment पर कहीं बीच में बीच में कहीं बीच में नहीं exact बीच में exact बीच में exact बीच में एक point है let's say c point है जिसके coordinate x, y, z है तो यह exact बीच में है मतलब यह c जो है इस line segment AB का mid point है राइन segment AB का क्या है je midpoint है तो इस midpoint के coordinate कैसे निकालते है अरे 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 इस midpoint का x coordinate कैसे निकाला जाता है बेटा एकस वन प्लस x2 by 2 करते है । मतलब एक तरीके से average निकाल दिया mean निकाल दिया y coordinate कैसे निकालेंगे y1 प्लस y2 upon 2 Z हो जाएगा Z1 plus Z2 upon 2 इस तरीके से निकाले जाता है screenshot ले लेना बहुत काम का formula है आज अब यहाँ पर हमें वो concept लगाना है ठीक है? वो concept हमें यहाँ पर लगाना है तो हम लिखेंगे midpoint of AC बराबर midpoint of BD हम AC और BD के midpoint निकाल लेते हैं AC का midpoint कितना हो जाएगा? दोनों को जोड़ो 2 से डिवाइड लगा दो पहले AC का निकालता है midpoint of AC midpoint of AC तो यह जाएगा 3 plus minus 1 by 2 यह x coordinate आगया अब y निकालते हैं एक ही जगे निकाल रहा हूं सारे में minus 1 plus 1 by 2 minus 1 plus 1 by 2 कॉमा पीसरा हो जाएगा 2 plus 2 by 2 ठीक है? तो जरा देखो यह कितना आता है 3 minus 1 2 by 2 1 हो जाएगा यह 0 हो जाएगा और यह 2 plus 2 4 by 2 2 हो जाएगा तो 1 0 2 midpoint of AC आगया अब हम निकालते है midpoint of midpoint of BD ठीक है? BD का midpoint कैसे निकलेगा? दोनों के x coordinate को जोड़ो 2 से डिवाइड लगा दो यह जाएगा alpha plus 1 by 2 comma beta plus 2 by 2 and gamma plus minus का 4 divided by 2 यह हो गया BD का midpoint अभी नोनों को हमें equal करना है ठीक है? तो 1 0 2 equate करेंगे उस coordinate के साथ उस point के coordinate के साथ तो alpha plus 1 by 2 beta plus 2 by 2 और gamma minus 4 by 2 ठीक है? इन नोनों को equate करो x को x से compare किया alpha plus 1 by 2 compare हो जाएगा 1 के साथ y को y से compare करेंगे beta plus 2 compare किया 0 के साथ z को z के साथ compare किया तो gamma minus 4 by 2 हो जाएगा compare 2 के साथ राइट? पस इसको solve कर लो यहां से cross multiply किया alpha plus 1 बराबर 2 तो alpha के लिए 1 आ जाएगा यहां से beta आ जाएगा minus का 2 यहां से gamma आ जाएगा 8 बेटा जो चोथा vertex है हमारा therefore fourth vertex vertex of vertex of parallelogram will be कितना आ रहा है बेटा? देखो ज्यान से 1 minus 2 and 8 1 minus 2 और 8 ऐसा कुछ आ जाएगा ठीक है? यह हो गया हमारा question स्वाब आगे बढ़ते हैं अगले question की तरफ next question क्या केता है? यह भी अच्छा question है इस सारे अच्छे question है मिश्लिनेश एक्सेस के find the length of the median of the triangle with vertices this तो एक triangle है यह कोई triangle है इसको डंग से बनाते हैं दुबारा मजा नहीं आया एक side बड़ी छोटी हो गई थी थोड़ा बड़ा triangle बनाते है ठीक है? ए हो गया यह B हो गया यह C हो गया A के vertex क्या दे रखे है? किदर किदर औरा? 006 B के vertex क्या दिया है? ध्यान से देखो 040 यह तो ऐसा लग रहा है किसी axis पर लाई कर रहे हैं सारे हाँ बड़ा तो वैसे भी जमा सकते थे मैंने ऐसे जमाते हैं इनको उसे कोई फरक नहीं पड़ता आप तो concept समझो सवाल सोल हो जाना चाहिए केता है find the length of medians median की length बतानी है पहले तो sir median क्या होता है वो बताओ हमको हम तो गरीब बच्चे हमें कुछ नहीं पता तो भीया median क्या होता है वो समझो किसी भी triangle में median किसको कहते हैं उस बात को समझने के लिए आपको एक triangle बनाना पड़ेगा triangle में कोई भी एक vertex पकड़ लो total कितने vertex यहां पर तीन है एक दो और तीसरा यहां पर कोई भी vertex पकड़ लो और उस vertex से सामने वाली side पर एक line खीचो ऐसे यह मैंने line खीच दे जब मैंने line खीची तो यह पाया गया कि यह सामने वाली side को bisect कर गई क्या कर गई bisect bisect मतलब दो बराबर हिस्सों में काड़ गई थोड़ा इसको डंग से बनाते हैं बीच में दिख नहीं रही है exact थोड़ा तेड़ा बनेगा ऐसे अब आप देखो यह distance बराबर यह distance दिख रहा है मतलब यह bisect कर गई तो इस लाइन को median कहा जाता है क्या कहा जाता है median कहा जाता है तो ऐसी total कितनी median हम बना सकते हैं बताओ ज़रा comment section में ऐसी total हमारे पास 3 median बन सकती है एक यह और तीसरी यह वाली इस तरीके से ठीक है और इन 3 median का intersection point होता है जिसको हम centroid केते हैं z से denote करते हैं वो सब के रागे की चीज़े उससे हमें कोई लेना देना नी हमें तो median से लेना देना है तो total 3 median बनती है और इन 3 median की हमें length निकालनी है उस question में तो ultimately हमें 3 vertices दिये हैं तो हम यह midpoint निकाल लेंगे यह तीनों midpoint यह वाला यह वाला और यह वाला फिर लगा देंगे distance formula तो distance निकल जाएगे ठीक है आज अब median बनाते हैं यह पहली बनाई इसको नाम दे दो यह पर यह point को नाम दे दिया अब दूसरी यहां बनाते हैं यह दूसरी median इसको e नाम दे दिया और तीसरी median यहां बना दी मैंने ऐसे निकल गई इसको मैंने f नाम दे दिया ठीक है यह तीन median बन गई अलग-अलग अब हमें यह पता है कि यह सामने वाली side को bisect कर रही है मतलब d is the midpoint of this side bc तो हम d के coordinate निकाल लेते हैं d के coordinate कैसे निकालेंगे midpoint formula से कैसे निकालते है midpoint formula से यह दोनों को जोड़ो दो से डिवाइड लगा दो यह जाएगा 6 प्लस 0 by 2 मतलब यह जाएगा 3 0 प्लस 4 यह जाएगा 2 0 प्लस 0 बाइटू यह 0 ही रहेगा यह डी कोडिनेट आ गए डी कोडिनेट आ गए तो क्या median AD की length नहीं निकलेगी अरे सोते सोते निकल जाएगी median AD की length क्या हो जाएगी length of median ठीक है formula लगा तो बेटा distance formula का तो जाएगा root over यहां से यहां distance लगानी है तो 3 माइनस 0 काश्केर 9 2-0 काश्केर 4 और 0-6 काश्केर 36 तो यह पहली median की length आ गई बेटा नो चार तेरा और 36 59 होता है यह 13 और 36 6 और 39 हां मतलब यह 7 आ जाएगा AD की length हो जाएगी 7 यूनिट्स यह पहला answer आ जाएगा बेटा यह पहला answer ठीक है अब ऐसे ही आप E point के coordinate निकाल लो E point के coordinate क्या हो जाएगे किदर गया यह रहा 6 प्लस 0 बाइटू midpoint formula लगा रहे है तो 3 हो जाएगा 0 प्लस 0 बाइटू 0 हो जाएगा 0 प्लस 6 बाइटू यह फिर से 3 हो जाएगा अब हम अगली मीडियन जो है हमारी बी यह जो औरेंज औरेंज जैसा दिख रहा है न यह वाली लेंद था न बी की लेंद निकालेंगे हम तो जाएगा रूट ओबर यह के कोडिनेट कितने है 303 यहां लिख देते हैं तो जाएगा 3-0 का इस्क्यर यह जाएगा 16 प्लस 3-0 का इस्क्यर अगेन 9 तो 16 और 9 25 और 9 34 रूट ओबर 34 हो जाएगा इतना यूनिट्स हमारा लेंद हो जाएगा अब हम एफ के कोडिनेट निकालेंगे और उसके रिकार्डिंग हम लोग cf निकाल लेंगे है न cf की लेंद निकल जाएगा एफ के कोडिनेट निकालने के लिए हमने a b का मिट पॉइंट लिखना पड़ेगा a b का मिट पॉइंट चीक है ती कितना जाएगा 0-2-3 यह 0-2-3 आ जाएगा अब cf की लेंद लिखते हैं यह जाएगा रूट ओवर पहले यह लिख देते हैं 0-2-3 यह d के भी लिखी देते हैं 3-0-2 आज अब यह लिखाना है तो यह जाएगा 6-0 का इसकेर देट इस 36 प्लस 0-2 का इसकेर मतलब 4 प्लस 0-3 का इसकेर देट इस 9 तो 9 और 4-13-36-59 मतलब यह वापस से 7 इनिट हो गया है तो यह हमने सारी की सारी median की length निकाल दी कोई calculation mistake हो तो please check कर ले ना बाकी concept मैंने आपको 100% दे दिया है ठीके आगे चलते हैं अगला question क्या कहता है जान से देखो अगला question कहता है if the origin is the centroid of the triangle PQR with vertices this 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 then find the values of ABC अब centroid का concept आ गया जो कि फिछले question में हमने median से सिखा भी था दुबारा से सिखाता हूँ एक triangle बना लो यह कोई triangle हो गया ABC इसकी तीन median मनाओ यह पहली median यह दूसरी median और यह हो गई तीसरी median ठीके यह तीन मीडियन हो गई यह तीनों मीडियन जिस point पर intersect कर रही होंगी उसको हम बोलते हैं centroid क्या बोलते हैं centroid of triangle इसको G से denote करते हैं इससे G से अब इस G के coordinate कैसे निग दालते हैं वो समझना वो सबसे important है let's say A के coordinate है x1 y1 z1 यह late कर लिया हमने यह question के अदर आपको given मिलेंगे B के coordinate मान लेते हैं x2 y2 z2 c के coordinate हमने late कर लिए x3 y3 and z3 ठीक है इसमें कोई doubt किसी को नहीं अब G जो centroid है उसके coordinate हम कुछ और मान लेते हैं अलफा बीटा गामा यह हमने G के coordinate मान लिए तो सबसे आसान formula होता है centroid के coordinate निकालने का जिसको ध्यान से समझना आप अगर मान लो आपको centroid का पहला coordinate निकालना है that is alpha तो alpha निकालने का formula होता है x1 प्लस x2 प्लस x3 divided by 3 ठीक कैसे आया कैसे याद रखेंगे कुछ नहीं करना है तीन जो vertex दिये हैं तीनों के x coordinate को add करो divided by 3 कर दो उससे आपको centroid का x coordinate मिल जाएगा ऐसे ही समझगे अगर आप तो फिर y coordinate बतला बीटा और गामा आप बहुत इजी लिए निकाल सकते हैं screenshot ले लेना ठीक है screenshot लेना एक काम आएंगे फोर्मले सारे ओके चलो भीया अब हम चलते हैं हमारे सवालों की तरफ अगला सवाल यह जो हमारा centroid वाला इसको खतम करते हैं question में बोला है diagram बना लेते हैं पहले एक triangle बनाया a, b और c केता है if the origin is the centroid लो भीया origin centroid है सामने वाला centroid चल के बोल रहा है यह centroid है centroid के लिए हमने बना लिया medians और यह बन गया centroid और इसको हमने origin मतलब 0,0,0 इसके coordinate हो जाएंगे आगे बोला है a के coordinate a नहीं p है p q r लेना है चलो a,b सी गलती से ले लिया इसको अटाके p q r ले लेते हैं ठीक है यह जाएगा p, यह जाएगा q, यह जाएगा r p के coordinate क्या दे रखे हैं 2a,2,6 q के coordinate हमें क्या दे रखे हैं माइनस का 4,3 b and माइनस का 10 और r के coordinate है हमारे पास 8,14 and 2c ऐसा कुछ है ठीक है तो यार वही सेम गहानी centroid का पहला coordinate कैसे निकाला जाता है मतलब इस alpha को, alpha 0 है यहाँ पे, इसको हम कैसे निकालेंगे, 0 is equal to हो जाएगा 3 के x coordinate 8 करो, divided by 3 कर दो तो 2a plus 4, 2a plus minus का 4, plus 8, divided by 3 कर दिया, उसने हमें clearly a आता हो दिख रहा है यहाँ से बहुत easily आप a निकाल सकते हैं, 3 को cross multiply किया तो 0 is equal to, यह 0 को उदर लिखेंगे जो जाएगा 2a minus 4 plus 8 is equal to 0, जो जाएगा 2a plus 4 is equal to 0, यहाँ से 2a की value minus 4 आ जाएगी तो finally a की value यहाँ से minus का 2 हो जाएगी, a आगया minus का 2, अब हमें b find करना है तो b find करने के लिए y के corresponding centroid का formula लगातो, तो 0 is equal to 2 plus 3b plus 14 2 plus 3b plus 14, यहाँ से भी देख लेना एक बाद 2 plus 3b plus 14, divided by 3 कर दिया, 3 चला गया 0 में इसको डंग से लिखेंगे, तो यह जाएगा 3b plus 16 is equal to 0, तो b की value हो जाएगी minus का 16 upon 3, yes or no, बिल्कुल और ऐसे ही तीसरा coordinate के corresponding लगाओगे, तो 0 is equal to, यहीं से लगा लेते हैं, 6 plus minus का 10 plus का 2c, divided by 3, 3 गया 0 में, तो 6 minus 10 plus का 2c is equal to 0, तो 2c minus का 4 is equal to 0, तो 2c की value 4, तो c की value यहाँ से 2 आ जाएगे, c की value कितने आगे, 2 आगे, तो hence a आगे आगे आपके पास minus का 2, p आ जाएगा आपके पास minus का 16 upon 3, और c कितना आ रहा है, c plus का 2 आ रहा है, c plus का 2 आ रहा है, हाँ, c plus का 2 आ गया, और यह आपका answer हो गया, clear है सबको, आगे बढ़े, अगले question की तरफ, next question, if a and b be the point respectively, find the equation of the set of point p such that this equal to, अच्छा यह question तो अभी हमने किया भी था, वो sum 10 आ रहा था, वैसा को set of point वाला, set of points का मतलब locus निकालना है, तो इस condition को follow करते भी हमें चलना है, और set of points निकालना है, ठीक है, p a का square, p को late कर लो, p late कर लो, x, y, z, p हमने late कर लिया, ठीक है, p a का square, यह a मान लिया तो यह जाएगा, x-3 का whole square, plus y-4 का whole square, plus z-5 का whole square, और under root हट जाएगा, बेटा, क्योंकि p a का whole square दिया है, plus p b का whole square, तो p से b की distance, यह जाएगा, x-1 का whole square, plus y-3 का whole square, plus z plus 7 का whole square, इसी कल्टू k square, अब यहां से करना है, इनको solve करना है, और आपस में इनको solve करके answer लिख देना है, चलों इनको fada-faat से सबको open कर देते हैं, इसको open करेंगे, इसके बगल वाल हो जाएगा, a square plus b square, minus 2ab, इसके बगल वाल हो जाएगा a square plus b square minus का 2ab, ठीक उनके बगल वाले क्या हो जाएगे, जाएगा a square plus b square plus 2ab, a square plus b square minus का 2ab, a square plus b square plus 2ab, और उस k square को उधर मत रखो, बीचारे को इदर लियाओ, क्योंकि set of points का equation बताना है, मतलब equal to में 0 चाहिए हमें, अब x square कितने हैं हमारे पास, एक, दो, 2x square है, तो यह जाएगा 2x square, ऐसे ही 2y square, ऐसे ही 2z square हो जाएगा, अब x की terms को 8 करो, minus का 6x plus का 2x, यह जाएगा minus का 4x, y की terms को 8 करो, minus का 8y, और minus का 6y, minus का 14y हो जाएगा, जेट को 8 करो, minus का 10z, plus का 14y, जो जाएगा, plus का 4z, अब constant को 8 करो, plus का 9, plus का 16, 16, 25, 25, 50, 51, 51, और नो, साहाट, साहाट और 400, और 109, 109, plus में 109, minus का k square equal to 0, तो यह आपके पास set of points आ जाएगा, जिसमें से आप 2 को चाहें, तो थोड़ा सा हलका करते, common लेके 0 में भेज दें, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, चली भया, यह वाली सारी बाते होती ही, यहाँ पे खतम, तो अब फ़ोड़ा सा काम की बात भी कर लेते हैं, आपके लिए वेदान्तु क्या लेके आया, एक बहुत ही, surprisingly चीज आपके लिए लेके आया, वेदान्तु, जो की है, MVSET, आपने से क online चाहें, वो offline, वेदान्तु के offline center भी बेटा, आप खुलने वाले हैं, आप सबको update मिलाई होगा, तो आप particular जीज भी session में admission लेना चाहते हैं, वहाँ admission लेते वक्त, obviously हर बच्चा देखता है कि मैं अपनी performance के basis पे कोई scholarship मुझे मिल जाए, ऐसा कुछ facility मिल जाए, तो वेदान online exam date दे सकते हैं, online भी दे सकते हैं, online भी दे सकते हैं, घर पे बैठके, दोनों ही mode में आप exam दे सकते हैं, ठीक है, तो ये आप register कर लीजिए, description में link आपको मिल ही जाएगा, 37 आपको date यहाँ पे exam की लिखी हुई है, 2nd, 3rd, 9th और 10 December, ये सारी date में से, जो भी date आपको comfortable लेग उसके बिहाब पे आपको अलग-अलग percentage में scholarship मिलेगी, और साथी साथ बहुत सारे आपके पास, यहाँ पे emerging gifts भी है, जो आपको मिलने वाले हैं, ठीक है, सिफ scholarship नहीं मिलेगी, scholarship के साथ-साथ और भी भाई, बहुत सारे यहाँ पे gifts हैं, जो आपको मिल सकते हैं, ठीक है, तो 5-day fully paid space research program, यह बहुत बढ़ी opportunity कि आप space research program के 5 दिन के उसमें जा सकते हैं, वो आपको एक opportunity दे रहा है, वेदानतु, साथी साथ कोई assured scholarship के साथ, साथ up to 100% scholarship आपको मिल सकती है, up to 100% मतलब कोई बच्चा ऐसा हो सकता है, बहुत एक्ष्टा और यह तो उसके लिए भी सारे दर 3-1 free scholarship subscription और वेदानतु, डाउटेप, वेदानतु, डाउटेप का subscription भी आपको मिल सकता है, 3 महिने के लिए, ठीक है, get all India rank and performance report, यह भी आप लेंगे, साथी साथ, और क्या है, register now for free, अरे free है, free, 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 free की चीज़े कौन छोड़ता है, ठीक है, तो golden opportunity है, ठीक है, जिसके अ आप को scholarship मिल रही है, साथ साथ कोई assured gift भी मिल रहे है, क्या दिक्कत है, description box में जाओ, अभी के अभी, और जाकर के link को click करो, और scholarship का admission form मरो, और जाके देखे आओ, ठीक है बच्चों, चलिए, तो यह हमारी यहाँ पे होती ही, सारी बाते खतम, 3D वाला part हमारा खतम होता है, अ अब तक लिए अपना ख्याल रखिए, और अच्छे से पढ़ाई करते रहे, बाय बाय, टेक केर